आज इस वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं ट्वेल्थ स्टेट बोर्ड का Book-keeping and Accountancy, जिसमें हम चैप्टर नंबर वन करते हैं final account, introduction to the final account basically chapter का नाम है। और उसके अंदर हम Illustration नंबर फोर्थ आज स्टार्ट करेंगे। इससे पहले वाले लेक्चर्स में हमने वन टू थ्री को सॉल्व कर लिया हुआ है। जिन बच्चों ने अभी तक नहीं देखा हुआ है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आपको वहां से मिल जाएगा। एंड नेक्स्ट थिंग मैं बता दूं कि ये जो चैप्टर्स है इसका जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर टेन तक का, ठीक है, ये सब पे मैंने वीडियो पहले से बना दिया हुआ है, लेक्चर्स पहले से ही हो चुके हैं अपने, तो वो भी आप देख सकते हो, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। एंड नेक्स्ट थिंग कि जो बच्चे अभी फाइनल अकाउंट सीख रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इलेवेंथ में फाइनल अकाउंट प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाते हैं, ठीक है, या उनको समझ में नहीं आता, तो जिनको अभी तक समझ में नहीं आया इलेवेंथ में, तो वो आप क्या कर सकते हैं, ट्वेल्थ में अच्छे से करना है आपको, क्योंकि बोर्ड का एग्जाम है यहाँ पे, ठीक है। तो नेक्स्ट थिंग, अब आपको देखो जो भी एडजस्टमेंट है इसके रिलेटेड, तो जो भी आपके एडजस्टमेंट है वो एडजस्टमेंट करना आपको कंपलसरी है। विदाउट एडजस्टमेंट, विदाउट इसके एंट्रीज आप फाइनल अकाउंट को समझ नहीं सकते हो, ठीक है। जैसे मैथ्स में कैसा होता है कि अपने पास फॉर्मूला होता है, विदाउट फॉर्मूला आप सम को नहीं समझ सकते हो। उसी तरीके से फाइनल अकाउंट के अंदर आपको जो फॉर्मेट है trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट प्लस एडजस्टमेंट, ठीक है, ये जब तक आप नहीं देखोगे, नहीं सीखोगे, तब तक आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, सब बाउंस जाएगा आपके। इसलिए मैं यहाँ पे आप लोग को बस यही एडवाइस करना चाहता हूँ कि आपकी ये टेक्स्ट बुक में ट्वेल्थ का जो टेक्स्ट बुक है आपका, ठीक है, Book-keeping and Accountancy, इसमें पेज नंबर सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन पे आपको trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट का फॉर्मेट दिया हुआ है, ठीक है। प्लस जो एडजस्टमेंट है, एडजस्टमेंट पे मैंने वीडियो बनाया हुआ है Super 30 Adjustment, ऐसा मैंने प्लेलिस्ट का नाम दिया हुआ है। आप जब मेरे यूट्यूब चैनल पे आओगे तो प्लेलिस्ट पे आप सीधा वहाँ पे आप सर्च करना है क्या, Super 30 Adjustment, या तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ ताकि आपको ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़े, आपको तुरंत एडजस्टमेंट मिल जाए, ठीक है। जब तक आप एडजस्टमेंट को नहीं समझोगे तब तक आपको नहीं समझ में आएगा कि करना क्या है एग्जैक्ट, ठीक है। तो एडजस्टमेंट, Super 30 Adjustment, 30 Adjustment को मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से डीपली आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। आप देखिए, आपको खुद समझ में आएगा कि आपको किस तरीके की नीड है, तो वो सब मैंने वहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया ताकि आपको समझने में बहुत ज़्यादा ईजी हो जाए, क्लियर। तो चलिए आज का जो अपना लेक्चर है वो स्टार्ट करते हैं। बेसिकली आज हम कर रहे हैं Illustration नंबर फोर, जो कि पेज नंबर थर्टी टू है आपके टेक्स्ट बुक का, ठीक है। आप अपने टेक्स्ट बुक को ओपन करके रखिए और साथ ही साथ नोटबुक भी रेडी रखिए ताकि जब हम सॉल्व करें तो आप साथ साथ में उसको पास करें, ठीक है। जब तक आप खुद से नहीं करोगे तब तक आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, इसीलिए आप पेन पेंसिल सब कुछ रेडी रखिए, ठीक है, ताकि आपको सम मेरे साथ सॉल्व करना है, तभी आपके माइंड में जाएगा कि कॉन्सेप्ट चल क्या रहा है, ठीक है। अगर आप थियोरेटिकल बेसिस पे देख रहे हो, देखिए कुछ लिख नहीं रहे हो, तो आपको डेफिनेटली मैं बोलता हूँ नहीं समझ में आएगा। हंड्रेड परसेंट में से ओनली आपको टेन परसेंट समझ में आएगा, जो कि आपके लिए वो वर्थलेस है, ठीक है। इसके लिए कोई मतलब मीनिंगलेस होगा, कोई मीनिंग ही नहीं है उसका। तो इसीलिए आप सब कुछ रेडी रखिए, टेक्स्ट बुक रेडी रखिए, देखिए। और इस पर अभी हम एंट्रीज देखेंगे कौन सी एंट्री कहाँ पे पोस्टिंग करनी है, एडजस्टमेंट को कैसा सॉल्व करना है, ये सब हम करेंगे। फिर उसके बाद हम फॉर्मेट पे आएंगे, फॉर्मेट क्या क्या बनाना है, कैसे बनाना है, ये सब के बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। एंड then फिर हम सम को सॉल्व करेंगे, क्लियर। देखिए ये ट्वेल्व मार्क्स का आपका बोर्ड एग्जाम्स में है, ठीक है, मतलब इसका जो वेटेज है वो ट्वेल्व मार्क्स है बोर्ड में।
तो आपको उसके लिए मेहनत करना है। जिसको फाइनल अकाउंट आ गया है वो आगे के जितने भी चैप्टर्स है, जैसे कि M P O, admission, retire, death, dissolutions, ठीक है, ये जो सिक्स चैप्टर्स है स्टार्टिंग है वो इजीली कवर कर सकते हैं। जो मैंने एडजस्टमेंट दिया वो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगा, ठीक है। तो आगे के जितने भी चैप्टर हैं सबके मैंने अनसॉल्व क्वेश्चन या प्रैक्टिकल प्रॉब्लम जिसको हम बोलते हैं सबको मैंने सॉल्व कर दिया चैप्टर नंबर सिक्स तक, तो वो सब आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। चलिए आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। तो इसमें आप देख सकते हो जो फर्स्ट वन गिवन है इसके अंदर, from the following trial balance of Mister Piyush and Arun, you are required to be prepare trading account and profit and loss account for the, uh, for, uh, yes, for the year ended है ये थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 का है, बिकॉज इसमें लिखा नहीं है, ठीक है, क्योंकि अपने को ट्रायल बैलेंस जो दिया हुआ है वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 का दिया हुआ है और बैलेंस शीट भी आपको थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 का ही प्रिपेयर करना है, क्लियर। आते हैं अभी हम डेबिट बैलेंस पे। ये जो अपना लेफ्ट हैंड साइड है वो डेबिट बैलेंस है, credit side, left hand sorry right hand side है वो डेबिट बैलेंस है, लेफ्ट हैंड साइड जो है वो अपना क्रेडिट बैलेंस है। आते हैं अभी पर्टिकुलर्स देखते हैं। स्टॉक फर्स्ट अप्रैल 2018 दिया हुआ है, दैट इज में ये ओपनिंग स्टॉक है। ओपनिंग स्टॉक जाता है ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड में, देखिए आप लोग भी साथ साथ में लिखते रहिए ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड, ठीक है। ट्रेडिंग पूरा नहीं लिखना है, टी डी आर लिखो। परचेस दिया हुआ है, परचेस एंड सैलरी दिया हुआ है, ठीक है, जूनी बुक है ये बेसिकली, तो इसमें परचेस एंड सैलरी एक साथ दिया हुआ है, ठीक है, तो आपको सैलरी को कट कर देना है, ओनली इधर पे परचेस है, ठीक है। परचेस भी सेम जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड में, सैलरी जाएगा profit and loss account debit side में, वेजेस जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड में, ठीक है, कैरिएज भी जाता है trading account debit side, royalties भी जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड में, फ्रेट भी जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड में, clear. Then printing and stationery जाता है अपना profit and loss account debit side, sundry debtor assets है, फर्नीचर एसेट्स है, लीज होल्ड प्रॉपर्टीज एसेट्स है, इन्वेस्टमेंट एसेट्स है, क्लियर यहाँ तक। फिर ट्रैवलिंग एक्सपेंस, अभी देखो मैं यहाँ पे रीड करता हूँ, travelling expense, advertisement, bad debts और डिस्काउंट अलाउ, ये जो पूरा पार्ट है चारों, ये जाएगा profit and loss account debit side में। बस इतना याद रखिए कि जो एडवर्टीजमेंट एडवर्टीजमेंट है इस पर आपको हिडन एडजस्टमेंट दिया हुआ है, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है कि एडवर्टीजमेंट पेड किया गया है थ्री इयर्स के लिए, तो हम जो बैलेंस शीट बनाते हैं वो वन ईयर्स का बेसिकली यहाँ पे बनता है, तो ये थ्री इयर्स का है, तो इस पर हम वर्किंग नोट सॉल्व करेंगे और वन ईयर्स का एडवर्टीजमेंट निकालेंगे, और जो रिमेनिंग अमाउंट आएगा वो जाएगा आपका प्रीपेड एडवर्टीजमेंट में, मतलब हमने यहाँ पे एडवांस पे कर दिया है। Next thing, cash in hand, cash at bank और फिक्स डिपॉजिट, ये जाएगा पूरा एसेट साइड में, ठीक है। नेक्स्ट कैपिटल, कैपिटल जाता है बेसिकली लाइबिलिटी साइड में, ठीक है, सन्ड्री क्रेडिटर्स भी लाइबिलिटीज है। Interest on fix deposit, interest on fix deposit ये अपना इनकम है, इसलिए ये जाएगा profit and loss account credit side में, ठीक है। बैंक ओवरड्राफ्ट लाइबिलिटीज है, सेल्स अपना जाता है ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट साइड में।
क्लियर यहाँ तक? ये हो गई अपनी एंट्रीज क्लासिफिकेशंस। अब आते हैं हम एडजस्टमेंट पे, ठीक है। एडजस्टमेंट कौन कौन सा एडजस्टमेंट है ये देखेंगे और किस पे अप्लाइड होगा ये भी देखेंगे। ओके, फर्स्ट जो दिया हुआ है वो stock on hand thirty first March two thousand nineteen was cost price forty thousand and the market price thirty five thousand, ठीक है। अब इसमें दो अमाउंट दिया हुआ है, इसमें एक कॉस्ट प्राइस दिया हुआ है, एक मार्केट प्राइस दिया हुआ है। तो हमें कौन सा अमाउंट लिखना चाहिए, कौन सा अमाउंट नहीं लिखना चाहिए। तो इसमें ये बेसिकली देखना है, ये क्लोजिंग स्टॉक है। क्लोजिंग स्टॉक का कंडीशन होता है कि विच एवर इज लेस, जो छोटा अमाउंट आता है सिर्फ उसकी हम एंट्री देते हैं। तो यानी कि थर्टी फाइव थाउजेंड की एंट्री सिर्फ आपकी आएगी, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक का दो इफेक्ट होता है, एक जाएगा अपना ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट साइड में, दूसरा जाएगा बैलेंस शीट एसेट साइड में। Clear. Next, interest on fix deposit is rupees one thousand two hundred is still receivable. Still receivable है, इसका मतलब क्या है, ये अभी तक मिला नहीं है हमें, ठीक है, ये पेंडिंग है, आउटस्टैंडिंग है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ये फिक्स डिपॉजिट में ऐड करेंगे। तो फिक्स डिपॉजिट को मैं टिक मार्क कर दिया हूँ और प्लस मुझे यहाँ पे interest receive on the fix deposit है वन थाउजेंड, इसमें भी मैं ऐड करूँगा। पहले मुझे वन थाउजेंड मिला है और मुझे कितना मिलना बाकी है, वन थाउजेंड टू हंड्रेड और बाकी है मिलना, क्योंकि ये स्टिल रिसीवेबल है, ठीक है। रिसीवेबल का मतलब होता है जो अमाउंट हमें रिसीव नहीं हुआ है। Provide R D D two point five percent on sundry debtors, ठीक है। आर डी डी दिया हुआ है, दैट इसमें ये न्यू आर डी डी है, ठीक है। तो डेटर्स, डेटर्स पे जाएंगे, डेटर्स और बैड डेट्स, ठीक है। बैड डेट्स पे टिक करेंगे यहाँ पे, और डेटर्स भी यहीं पे है, देख सकते हो। तो डेटर्स को भी टिक कर दीजिए, बैड डेट्स को भी टिक कर दीजिए। फिर ये फर्नीचर डेप्रिसिएट है फाइव परसेंट, तो फर्नीचर पे भी यहाँ पे डेप्रिसिएशन की मैंने, तो फर्नीचर कहाँ पे, उसको टिक कर दीजिए। सन्ड्री डेटर्स के नीचे देखिए फर्नीचर लिखा है, इसको टिक मार्क करके रखिए ताकि हमें याद रहे कि एडजस्टमेंट है। Goods of rupees eight thousand destroyed by fire, ठीक है। Goods of rupees eight thousand destroyed by fire and insurance company admitted claim of rupees six thousand only. तो यहाँ पे गुड्स जो था वो एट थाउजेंड का वो डिस्ट्रॉयड हो गया बाय फायर, और इंश्योरेंस कंपनी ने हमें क्लेम कितना दिया, ओनली सिक्स थाउजेंड का। रिमेनिंग जो टू थाउजेंड है वो अपने को लॉस हो चुका है। तो इसके लिए इसकी तीन इफेक्ट जाती है, एक जाता है ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट साइड, दूसरा जाता है profit and loss account debit side, और तीसरा जाता है अपना बैलेंस शीट एसेट साइड, ठीक है। तो ये पूरा मैंने एडजस्टमेंट आपको एक्सप्लेन कर दिया, एक हिडन एडजस्टमेंट है अपने पास। अब हम आते हैं फॉर्मेट पे, फॉर्मेट को समझते हैं, देन फिर इसके बाद सम हम स्टार्ट करेंगे। तो आप लोग भी साथ साथ में फॉर्मेट बनाते रहिए, ठीक है। मैं आपको फॉर्मेट बता देता हूँ, देन फिर आप फॉर्मेट वीडियो पॉज करके फॉर्मेट रेडी कीजिए। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो तो मैंने यहाँ पे फॉर्मेट बना लिया हुआ है। इन क्या है, in the books of mister Piyush and mister Arun है, ठीक है। और trading account for the year thirty first March two thousand, यहाँ पे नाइनटीन दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे नाइनटीन, क्लियर। और इसमें आएगा particular amount amount particular amount amount, clear यहाँ तक। देन इसके बाद आएंगे हम यहाँ पे profit and loss account. Profit and loss account भी आपको सेम इसी तरीके से बनाना है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट लिखोगे for the year thirty first March two thousand nineteen, D R C R लिखोगे कॉर्नर पे, ठीक है। और इधर पे particular amount amount particular amount amount अपना बनेगा। नेक्स्ट लास्ट जो अपना फॉर्मेट होगा वो होगा अपना बैलेंस शीट का।
ठीक है, बैलेंस शीट में अपना क्या लिखोगे, balance sheet as on thirty first March two thousand nineteen यहाँ पे आएगा, and then liabilities amount amount, assets amount amount. ठीक है, ये हो गया, बस इतना ही करना है आप। तो वीडियो को पॉज करके आप फटाफट फॉर्मेट रेडी कीजिए, तो हम अपना सम स्टार्ट करते हैं। क्लास अभी हम स्टार्ट करते हैं सम्स को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो फर्स्ट एंट्रीज है, ठीक है, एंट्रीज पहले सॉल्व करेंगे फिर हम एडजस्टमेंट को सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो इसमें जो फर्स्ट वन देख रहे हो यहाँ पे स्टॉक है, स्टॉक ये दिया हुआ है आपको फर्स्ट अप्रैल का, तो ये जाएगा अपना ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड में, यहाँ पे लिखेंगे ओपनिंग स्टॉक। ठीक है, ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक कितना है, thirty thousand eight hundred. Clear. देखिए अभी हमने जो प्रीवियस सम्स किए हैं तीन सम, उसमें मैंने आपको कुछ फॉर्मेट समझाया था, वो फॉर्मेट आप लिख लोगे ना तो आपके लिए थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। ठीक है, मतलब ओपनिंग स्टॉक के बाद क्या आता है, परचेसेस आता है। ठीक है, तो परचेसेस लिख दो, फिर उसके बाद इधर लेस कर दो, लेस, ठीक है, परचेस रिटर्न या रिटर्न आउटवर्ड, परचेस रिटर्न, और इधर पे क्रेडिट साइड में आ जाओ और क्रेडिट साइड में यहाँ पे लिखो बाय सेल्स, और उसमें से लेस कर दो, लेस सेल्स रिटर्न। ठीक है, ये पहले से लिख लो इतना सा। चलिए अब नेक्स्ट आते हैं परचेसेस। परचेसेस का अमाउंट कितना है, एटी थाउजेंड, लिखते हैं एटी थाउजेंड इनर कॉलम में, क्योंकि इससे परचेस रिटर्न लेस करेंगे। ठीक है, फिर ये सैलरीज, सैलरीज जाता है अपना profit and loss account debit side में, तो यहाँ पे देख लो सैलरीज, यहाँ पे लिखते हैं टू सैलरीज। ठीक है, और सैलरी का अमाउंट कितना है, फाइव थाउजेंड, इस पर एडजस्टमेंट नहीं है तो आउटर कॉलम में लिखेंगे, अगर एडजस्टमेंट रहेगा तो इनर कॉलम में लिखेंगे। फिर वेजेस है, वेजेस जाता है अपना ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड में। ठीक है, आते ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड में, यहाँ पे लिखते हैं टू वेजेस, वेजेस का अमाउंट है सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, वेजेस पे एडजस्टमेंट नहीं है इसलिए आउटर कॉलम में इसका अमाउंट लिखेंगे। फिर अगेन यहाँ पे देखो टू कैरेज दिया हुआ है, यहाँ पे कैरेज भी जाता है ट्रेडिंग अकाउंट में, तो यहाँ पे लिखते हैं कैरेज, इस पर भी एडजस्टमेंट नहीं है, कैरेज का अमाउंट है थ्री थाउजेंड। फिर नेक्स्ट है टू रॉयल्टीज़ भी जाएगा अपना ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में, इधर लिखते हैं रॉयल्टीज़, और इस पर भी एडजस्टमेंट नहीं है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। फिर फ्रेट है, फ्रेट भी जाता है अपना ट्रेडिंग अकाउंट में, यहाँ पे लिखते हैं फ्रेट, फ्रेट का अमाउंट है सेवन हंड्रेड, इस पर भी एडजस्टमेंट नहीं है, आउटर कॉलम। ठीक है, फ्रेट तक हो गया। अब आएंगे printing and stationery, printing and stationery जाता है profit and loss account debit side में, तो आते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में, यहाँ पे लिखते हैं टू प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी।
ठीक है। प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी का अमाउंट है वन थाउजेंड फिफ्टी, इस पर कोई भी एडजस्टमेंट नहीं है, इसलिए आउटर कॉलम में लिखेंगे। इसके बाद आते हैं सन्ड्री डेटर्स। सन्ड्री डेटर्स बेसिकली जाता है अपना एसेट साइड में, ठीक है, बैलेंस शीट एसेट साइड में आएंगे और यहाँ पे लिखते हैं, क्या लिखेंगे, sundry debtors, sundry debtors, sundry debtors का अमाउंट है forty three thousand. Amount inner column because पे एडजस्टमेंट है। देखिए इस पे कितना एडजस्टमेंट है, जो थर्ड वाला दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, आरडीडी, सिर्फ आरडीडी का ही एडजस्टमेंट है, एक ही एडजस्टमेंट है, तो मैं इधर एक लाइन स्किप करता हूँ अभी, पहले हम एंट्री कर लेंगे, समझ लेंगे, फिर इसके बाद हम एडजस्टमेंट पे आते हैं। इसके बाद है फर्नीचर, फर्नीचर, फर्नीचर पे twenty thousand two hundred amount दिया हुआ है, इस पर भी आपको डेप्रिसिएशन दिया हुआ है, तो एक लाइन स्किप कर देंगे। फिर लीज होल्ड प्रॉपर्टीज़, ये भी अपना एसेट्स है, तो एसेट्स में लिखेंगे लीज होल्ड प्रॉपर्टीज़, प्रॉपर्टीज़, इस पर कोई एडजस्टमेंट नहीं है लीज होल्ड प्रॉपर्टी पे, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड सीधा आउटर कॉलम, ठीक है। जिस पे एडजस्टमेंट रहेगा उसको इनर कॉलम में लिखेंगे, जिस पे एडजस्टमेंट नहीं रहेगा उसको आउटर कॉलम में लिखेंगे। इन्वेस्टमेंट, ये भी जाएगा अपना एसेट्स में, यहाँ पे लिखते हैं इन्वेस्टमेंट, और इसका अमाउंट है इन्वेस्टमेंट का फिफ्टीन थाउजेंड। फिर है ट्रैवलिंग एक्सपेंस, ठीक है, ट्रैवलिंग एक्सपेंस जाता है प्रॉफिट एंड लॉस में, तो हम आएंगे profit and loss account debit side में, यहाँ पे लिखेंगे टू ट्रैवलिंग एक्सपेंस, इस पर एडजस्टमेंट नहीं है ना, तो अमाउंट हम आउटर कॉलम में लिखेंगे थ्री थाउजेंड फोर फिफ्टी। इसके बाद है एडवर्टीजमेंट, ठीक है, तो एडवर्टीजमेंट भी जाता है profit and loss account debit side में, तो आगे टू लगाना ना भूले, ठीक है। Advertisement paid for three years है और इसका अमाउंट है थर्टी थाउजेंड इनर कॉलम, ठीक है, इस पर हिडन एडजस्टमेंट है। फिर बैड डेब्ट्स है, ठीक है, बैड डेब्ट्स भी जाता है अपना profit and loss account debit side में, तो यहाँ पे लिखते हैं to bad debts, bad debts का अमाउंट है फाइव हंड्रेड, ठीक है। बैड डेब्ट्स का देखो फॉर्मेट है, फॉर्मेट लिख के रखोगे तो हर बार लिखोगे तो आपको याद हो जाएगा, इसलिए आपको एग्जाम में और ईजी हो जाएगा समझना। बैड डेब्ट्स में क्या आता है, पहला तो फर्दर बैड डेब्ट्स ऐड होता है, ठीक है, फर्दर बैड डेब्ट्स आपको एडजस्टमेंट में होता है। फिर इसके बाद न्यू आरडीडी ऐड होता है इसमें, ये भी आपको एडजस्टमेंट में होता है। फिर एक लाइन स्किप करके हमें यहाँ पे लिखेंगे लेस ओल्ड आरडीडी। ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है, ये आपको फॉर्मेट लिखना ही है, ठीक है। ये बेसिकली कैसा है ना आपका कि ये फॉर्मेटिंग मैं आपको इसलिए बता ताकि आपको ये याद हो जाए। फिर है डिस्काउंट अलाउ, ठीक है, डिस्काउंट अलाउ भी जाता है अपना profit and loss account debit side में, तो यहाँ पे लिखेंगे टू डिस्काउंट अलाउ और इसका अमाउंट है one thousand eight hundred allowed. Next, फिर कैश इन हैंड, ये अपना एसेट साइड में जाएगा, आते बैलेंस शीट एसेट साइड में, ओके, यहाँ पे लिखेंगे कैश इन हैंड, फिर है अपने पास कैश एट बैंक। देखिए कैश इन हैंड का अमाउंट है सेवन थाउजेंड और कैश इन बैंक का अमाउंट है ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड। फिर इसके बाद है fix deposit, fix deposit asset side में जाता है, इसका अमाउंट है फिफ्टीन थाउजेंड, बट इस पर एडजस्टमेंट है, ठीक है, तो इस पर एक लाइन स्किप कर देंगे। चलिए ये हो गया। अब इसके बाद आते हैं हम लोग क्रेडिट बैलेंस पे, ठीक है। इधर देखो क्रेडिट साइड में फर्स्ट क्या दिया हुआ है, कैपिटल दिया हुआ है, तो लाइबिलिटी साइड में आओ, कैपिटल अकाउंट लिखो यहाँ पे। फर्स्ट पार्टनर का नाम क्या है, पीयूष, ठीक है। इसके नीचे चार लाइन स्किप कर दो, वन टू थ्री फोर। फिर इसके बाद अरुण, इसके नीचे भी चार लाइन लीव कर दो, वन टू थ्री फोर। ठीक है, अमाउंट कितना है इसका, एटी थाउजेंड, इसका भी अमाउंट है एटी थाउजेंड, ठीक है। फिर संडे क्रेडिटर्स, संडे क्रेडिटर्स आएगा लाइबिलिटी साइड में, संडे क्रेडिटर्स लिख दो यहाँ पे, कितना अमाउंट है इसका, ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड। इस पर एडजस्टमेंट नहीं है इसलिए outer column. Interest receive on the fix deposit, ये जाएगा अपना प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड में, ठीक है। क्रेडिट साइड में क्या लिखेंगे, interest receive on fix deposit. तो प्रॉफिट एंड लॉस में आते हैं क्रेडिट साइड में, ऊपर से दो लाइन स्किप करके लिखो by interest receive on fix deposit, ठीक है। अमाउंट कितना है वन थाउजेंड, इसको इनर कॉलम में लिखो क्योंकि इस पर और एक एडजस्टमेंट है तो उसको सॉल्व करेंगे। फिर है बैंक ओवरड्राफ्ट, बैंक ओवरड्राफ्ट जाता है लाइबिलिटी साइड में, तो संडे क्रेडिटर्स के नीचे लिखो बैंक ओवरड्राफ्ट। बैंक ओवरड्राफ्ट कितना है, टेन थाउजेंड, आउटर कॉलम। फिर सेल्स, सेल्स जाएगा अपना ट्रेडिंग अकाउंट में, ठीक है। ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड में हमने सेल्स लिखा है, अमाउंट लिखो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। ये हो गया इतना, ठीक है। यहाँ पे हमने पूरी एंट्री कंप्लीट कर ली है। अब हम आएंगे एडजस्टमेंट पे। आज सबका यहाँ तक हो गया होगा कंप्लीट, ठीक है। चलिए आते हैं अभी एडजस्टमेंट में। तो जो फर्स्ट एडजस्टमेंट है इसमें देख सकते हो वो है आपका क्लोजिंग स्टॉक का। देखिए याद रखिए फर्स्ट एडजस्टमेंट हमेशा क्लोजिंग स्टॉक ही आता है और क्लोजिंग स्टॉक कंपलसरी ही आते ही है। तो हम क्लोजिंग स्टॉक लिखेंगे ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में फर्स्ट, ठीक है, बाय क्लोजिंग स्टॉक। अमाउंट है थर्टी फाइव, आपको दो अमाउंट दिया है, एक फोर्टी थाउजेंड एक थर्टी फाइव थाउजेंड का, ठीक है। कॉस्ट प्राइस है फोर्टी थाउजेंड और मार्केट प्राइस है थर्टी फाइव थाउजेंड, तो आपको थर्टी फाइव थाउजेंड का ही एंट्री देना है, ठीक है। इसका जो सेकंड इफेक्ट जाता है वो बैलेंस शीट के एसेट साइड में जाता है, तो हम बैलेंस शीट एसेट साइड में आएंगे, यहाँ पे लिखेंगे क्लोजिंग स्टॉक, कितना है, 35,000 हो गया ये, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद आते हैं अभी interest on fix deposit 1200 is still receivable, ठीक है। तो फिक्स डिपॉजिट पे हमें इंटरेस्ट रिसीव करना बाकी है, तो इधर पे लिखेंगे ऐड, ठीक है, अभी बाकी है तो इधर लिखेंगे outstanding, outstanding 1200, outstanding interest है ये बेसिकली, तो outstanding interest on fix deposit है, ठीक है। इसको ऐड करके आउटर कॉलम में 16,200 हो गया। इसका जो सेकेंड इफेक्ट है वो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड में। यहाँ पे देखो हमने लिखा है by interest on fix deposit, तो इधर पे भी ऐड करेंगे। आउटस्टैंडिंग कभी भी ऐड होता है, इस पर मैंने एडजस्टमेंट आपको समझाया है। आउटस्टैंडिंग कितना है 1200, 1200 लिखा, इसको ऐड करके outer column 2200। I hope सबका यहाँ तक हो गया। चलो नेक्स्ट थिंग, थर्ड एडजस्टमेंट आते हैं, provide R D D on at 2.5% on sundry debtors. तो सन्ड्री डेटर्स पे आपको आर डी डी कैलकुलेट करना है। तो ये देखिए यहाँ पे वर्ड भी लिखा हुआ है सन्ड्री डेटर्स, तो आपको पहले बैलेंस शीट में आना है सन्ड्री डेटर्स के पास, यहाँ से आपको आर डी डी लेस करना है। आर डी डी का मतलब क्या होता है, रिजर्व फॉर डाउटफुल डेब्ट। तो कंपनी को अभी तक पता नहीं है कि हमें अमाउंट आएगा कि नहीं आएगा, तो ये डाउटफुल में है। तो यहाँ पे क्या करना है आपको 43,000 का 2.5% कैलकुलेट करना है, ठीक है। कितना कैलकुलेट करना है, 2.5% कैलकुलेट करना है आपको। इसको कर लेते हैं हम लोग, 2.5% 43,000 का कितना आएगा वो देखते हैं। आइए यहाँ पे मैं आपको कैलकुलेशन समझा देता हूँ। देखिए अपने पास कितना है, 43,000 का अमाउंट है, इस पर आपको 2.5% कैलकुलेट करना है, ठीक है। 2.5% ऐसा लिखते हैं, 2.5 अपॉन 100 परसेंटेज हो गया, ठीक है। अभी यहाँ पे ये जो डेसिमल है ना, इसको डेसिमल बोलते हैं। डेसिमल को अगर मैं रिमूव करूँगा तो नीचे एक जीरो बढ़ा दूंगा, ठीक है। तो ये सपोज करो कि ये कैंसिल हो गया है, ठीक है। तो ये 25 है ओनली, इसे मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पे कर रहा हूँ। तो अभी नीचे कितने जीरो आ गए, तीन जीरो, तीन जीरो मैं यहाँ पे कैंसिल कर देता हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पे कितना है, 43 और 25, 43 इंटू 25, ओके। तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, वन मैं डायरेक्ट कर सकता हूँ 25 से, लेकिन आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पे एक एक नंबर से कर रहा हूँ। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिर वन कैरी हुआ, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, फिर टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, हो गया ये अमाउंट। इसको ऐड कर लेंगे, सॉरी यहाँ पे तो कितना आया, 1075 आया बेसिकली। 43,000 में से हम क्या करेंगे, 1075, ठीक है। ये जो 1075 आया ये अपना आरडीडी आया है, देखिए इसमें से हम लेस करते हैं अमाउंट, तो लास्ट में आएगा आपका 25, फिर इधर पे 9, इधर पे 41, 41,925, ठीक है। चलिए आते हैं अभी अपने बैलेंस शीट पे। यहाँ पे आरडीडी कितना आया था, 1075, इसको लेस करने पे कितना आया, 41,925, ठीक है। ये आरडीडी था। अब ये आरडीडी का सेकेंड इफेक्ट जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में। देखिए यहाँ पे हमने एंट्री दी है, फर्दर बैड डेब्ट्स दिया हुआ है, आरडीडी दिया हुआ है। फर्दर बैड डेब्ट्स नहीं, अपने पास आरडीडी है, वन थाउजेंड सेवन फिफ्टी। अब ये दोनों अमाउंट ऐड कर लेंगे, five hundred plus one thousand seven fifty sorry seventy five, तो one thousand five hundred seventy five. But अपने पास ओवल आर डी भी नहीं है, इसको डैश करके सीधा आउटर कॉलम में, ठीक है। ये फॉर्मेट नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, डायरेक्ट करोगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बट मैं फॉर्मेट इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ जाए। ये हो गया अपना यहाँ पे अभी थर्ड एडजस्टमेंट हो गया। अभी फोर्थ डेप्रीसिएशन फर्नीचर फाइव परसेंट। तो हम बैलेंस शीट में आएंगे, यहाँ पे हमने फर्नीचर लिखा हुआ है, इसको लेस करते हैं, लेस डेप्रीसिएट डेप्रीसिएशन, ठीक है, लेस डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन कितना है, फाइव परसेंट, ठीक है, इसका फाइव परसेंट निकाल दो, ठीक है। फाइव परसेंट कैसे निकालना है, ठीक है, ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करना है आपको, क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं रहेगा एग्जाम में कि आप ज़्यादा कैलकुलेशन कर सको, इसीलिए यहाँ से दो जीरो पहले कैंसिल करो। फाइव परसेंट में कैसा होता है, हंड्रेड होता है ना, हंड्रेड पे यहाँ पे दो जीरो गया, ठीक है, यहाँ पे देखो दो जीरो यहाँ पे कैंसिल हो गया। अब ये जो आया अपने पास दो जीरो को हटाने के बाद टू जीरो टू आया, इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दो तो इसमें आंसर आएगा वन जीरो वन जीरो, ठीक है, वन जीरो वन जीरो उससे लेस कर दो तो इधर देखो कितना आएगा वन नाइन्टी, ठीक है, और ट्वेंटी में से बन गया तो नाइनटीन, मतलब nineteen nineteen zero, nineteen thousand one hundred ninety, ये डेप्रीसिएट आ गया। डेप्रीसिएट का सेकेंड इफेक्ट देंगे हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में। यहाँ पे लिखेंगे to depreciations on on furniture, कितना था वन जीरो वन जीरो, ठीक है। आपको कभी भी एडजस्टमेंट अमाउंट लिखना है, जो आउटर कॉलम में आया है वो नहीं लिखना है, क्योंकि बच्चे लोग यहाँ पे मिस्टेक करते हैं। मैं यहाँ पे दिखा दूँ आपको, बच्चे लोग मिस्टेक ये करते हैं कि ये वाला अमाउंट लिखते हैं, जो कि अपने को लिखना होता है ये वाला अमाउंट, डेप्रीसिएट अमाउंट, ठीक है, एडजस्टमेंट अमाउंट। चलिए यहाँ तक हो गया। अब नेक्स्ट वन आते हैं हम लोग, goods of rupees eight thousand destroyed by fire and insurance company company admitted a claim of rupees six thousand only. तो यहाँ पे देखिए गुड्स का एडजस्टमेंट आ गया है। तो जैसे अगर आपने एडजस्टमेंट के मेरे वीडियो देखे होंगे तो वहाँ पे मैंने समझाया था कि अगर गुड्स वर्ड आ गया है तो उसको हमेशा ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में ही पास करते हैं। यहाँ पे लिखेंगे बाय गुड्स, ठीक है, जैसा स्टेटमेंट दिया है यहाँ पे by goods destroyed by fire, destroyed by fire, तो कितना अमाउंट है, एट थाउजेंड का जो गुड्स था वो डिस्ट्रॉयड हो गया, ठीक है। फिर इसके आगे स्टेटमेंट क्या लिखा हुआ है, इतना एंट्री देने के बाद फिर insurance company admitted claim of rupees six thousand, तो जो इंश्योरेंस कंपनी ने क्लेम किया हुआ है बेसिकली, तो आएगा इधर पे insurance claim in the balance sheet asset side में, क्योंकि ये अमाउंट हमें रिसीव हो रहा है, तो क्लेम कितने का क्लेम रिसीव हो रहा है, सिक्स थाउजेंड। अब जो अपने पास बचा एट थाउजेंड माइनस सिक्स थाउजेंड तो टू थाउजेंड बचा है, टू थाउजेंड का मुझे लॉस हो गया है, लॉस जाएगा मेरा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के, ठीक है, डेबिट साइड में। यहाँ पे मैं लिखूंगा टू लॉस बाई फायर, ठीक है, लॉस बाई फायर कितने का लॉस हुआ, टू थाउजेंड। समझे ये टू थाउजेंड कैसे आया यहाँ पे, तो इसके तीन इफेक्ट दिखाई देंगे अपने को, trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट में, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी एडजस्टमेंट थे ये कंप्लीट हो गए, यहाँ पे जितनी एंट्रीज थी ये कंप्लीट हो गई है, सिर्फ एक हिडन एडजस्टमेंट बचा है, वो है एडवर्टीजमेंट का। इसका हम वर्किंग नोट करेंगे, ठीक है। वर्किंग नोट आ जाते हैं हम लोग, मैं यहाँ पे बताता हूँ, लेकिन आप लोग प्रॉपर पेज पे करना वर्किंग नोट, ठीक है। वहाँ पे हेडिंग देना वर्किंग नोट नंबर वन, और यहाँ पे हम कैलकुलेट क्या करने वाले हैं, प्रीपेड एडवर्टीजमेंट, ठीक है। और देखिए एडवर्टीजमेंट का अमाउंट कितना है यहाँ पे, थर्टी थाउजेंड है, तो इधर पे लिखते हैं हम थर्टी थाउजेंड। अभी हमने इसको कितने मंथ के लिए पे किया हुआ है, कितने ईयर्स के लिए पे किया हुआ है, थ्री ईयर्स के लिए पे किया हुआ है, और अपने को चाहिए कितना, वन, तो वन अपॉन थ्री, ठीक है। मतलब ये तीन साल का है, तो हम उसको तीन साल से डिवाइड कर देंगे पहले, तो कितना आएगा, टेन थाउजेंड। ये जो टेन थाउजेंड है ये मेरा एक साल का है, तो फिर मैंने प्रीपेड कितना किया रहेगा, तो ये जो थर्टी थाउजेंड है उसमें से टेन थाउजेंड मैं माइनस कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पे मैं वर्ड दूंगा prepaid equals to thirty thousand minus ten thousand. Ten thousand मेरा एक साल का है और तीन साल का तीस हज़ार है, इसको माइनस करने पे कितना आएगा, बीस हज़ार, ठीक है। ट्वेंटी थाउजेंड मेरा आ गया, ये ट्वेंटी थाउजेंड मेरा प्रीपेड बनेगा, समझ रहे। और प्रीपेड का अमाउंट इनर कॉलम में आता है। तो ये वर्किंग नोट है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए तो प्रॉपर तरीके से वीडियो पॉज करके, ठीक है। इसके आगे की एंट्री सिखाता हूँ मैं। आएंगे profit and loss account debit side में, यहाँ पे लेस करेंगे क्योंकि प्रीपेड हमेशा लेस होता है, तो इधर लिखेंगे प्रीपेड कितना है, ट्वेंटी थाउजेंड, इसको लेस करके आउटर कॉलम में लिखेंगे टेन थाउजेंड, ठीक है, समझ लो ये हो गया यहाँ पे, ओके। तो ट्वेंटी थाउजेंड प्रीपेड है, वन टेन थाउजेंड मेरा करंट ईयर का हो गया। इतना हो जाने के बाद प्रीपेड का सेकंड इफेक्ट देंगे बैलेंस शीट एसेट साइड में, क्योंकि प्रीपेड एक्सपेंसेस अपना एसेट्स होता है। यहाँ पे लिखेंगे प्रीपेड एडवर्टीजमेंट कितना है, ट्वेंटी थाउजेंड हो गया। चलिए अब यहाँ पे अपना सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, ट्रेडिंग अकाउंट को सॉल्व करेंगे, ठीक है। आते हैं अभी ट्रेडिंग अकाउंट में। आ, पहला तो हम लोग क्रेडिट साइड का टोटल करेंगे, हमेशा क्रेडिट साइड का अमाउंट क्या होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सेल्स रिटर्न कुछ नहीं है, तो अब इससे माइनस करेंगे, मतलब माइनस करने के लिए कुछ है नहीं, तो सेल्स का अमाउंट सीधा आउटर कॉलम में। सेम इसी तरीके से यहाँ पे परचेस में कुछ नहीं है, तो एटी थाउजेंड आउटर कॉलम में हो गया इतना। अब हम इसको टैली कर सकते हैं क्लास।
टैली करते समय ऊपर एक नीचे दो लाइन, इसको ऐड कर दीजिए, one lakh twenty thousand, thirty five और एट थाउजेंड, तो इधर आएगा fifty five, fifty five plus eight, one lakh sixty three thousand, one lakh sixty three thousand, ठीक है। ये सेम अमाउंट यहाँ पे भी लिखिए, डेबिट साइड पे one lakh sixty three thousand. अब डेबिट साइड के अमाउंट को प्लस कर लीजिए, कितना आएगा वो देखते हैं। प्लस तो मैंने यहाँ पे डेबिट साइड का प्लस किया तो मेरा आंसर आया one lakh twenty four thousand five hundred आया, ठीक है। चलिए मैं माइनस करके देख लेता हूँ मेरा ग्रॉस प्रॉफिट कितना आएगा। तो one lakh sixty three thousand में से मुझे माइनस करना है one lakh twenty four thousand five hundred, ठीक है, ये मुझे माइनस करना है। तो मैं इसको माइनस करता हूँ तो ज़ीरो ज़ीरो लास्ट में फाइव हो गया, ठीक है, क्योंकि थ्री में से मैंने वन कैरी कर लिया था तो टेन में से फाइव गया, फाइव हो गया। अभी फोर टू में से फोर नहीं जाएगा तो अगेन मुझे यहाँ पे कैरी करना होगा, तो अभी हो गया यहाँ पे ट्वेल्व, ट्वेल्व में से फोर गया तो एट, फिर फाइव में से टू गया तो थ्री, तो thirty eight thousand five hundred मेरे पास आएगा। ये मेरा ग्रॉस प्रॉफिट आएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ thirty eight thousand five hundred, यहाँ पे लिखेंगे to gross profit C D, ठीक है, ग्रॉस प्रॉफिट सी डी आ गया। अब ये ग्रॉस प्रॉफिट सी डी को मैं ट्रांसफर करूँगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में, सॉरी क्रेडिट साइड में, क्योंकि ये अपने पास प्रॉफिट है। ओके, तो यहाँ पे आते हैं profit and loss account credit side में, बाय ये लिखेंगे ग्रॉस प्रॉफिट बी डी, कितना आया था थर्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है। अब मैं इसको ऐड कर लेता हूँ क्लास, यहाँ पे लिखता हूँ मैं, इसको ऐड करूँगा तो इसमें आएगा फोर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड। हमेशा क्रेडिट साइड का अमाउंट ज़्यादा आता है इसलिए मैं यहाँ पे लिख ले रहा हूँ, ठीक है, फोर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड। अभी ये डेबिट साइड के अमाउंट को मैं प्लस करता हूँ, इसको प्लस करने पे आया ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे बताता हूँ मैं, twenty five thousand eight eighty five आया और उसको मैं माइनस करूँगा फोर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड से, ठीक है, माइनस कर लेते हैं तो लास्ट में फिफ्टीन आएगा, ठीक है, यहाँ पे बचा सिक्स, तो यहाँ पे फोर में से कैरी करेंगे तो यहाँ पे बचा थ्री, फिर यहाँ पे था टेन हो गया था, टेन में से इधर पे अभी नाइन हो गया, नाइन में से इधर वन कैरी किया ना, टेन में से वन कैरी किया इसलिए नाइन हो गया, सिक्सटीन में से एट हो गया तो एट, फिर नाइन में से फाइव गया तो फोर, ठीक है, और थ्री में से टू गया तो वन, तो इतना आएगा फोर्टीन एट फिफ्टीन, ठीक है। चलिए यहाँ पे मैं लिखता हूँ फोर्टीन एट फिफ्टीन। अभी इधर लिखता हूँ मैं टू नेट प्रॉफिट, जो अमाउंट आएगा उसके ऊपर से तीन लाइन पे लिखना है टू नेट प्रॉफिट, और उसके नीचे लिखना है पार्टनर्स का नाम। पार्टनर्स का नाम था पीयूष, एंड अरुण, ठीक है, पीयूष एंड अरुण। अभी आपको क्वेश्चन में देखना है कि आपको प्रॉफिट शेयरिंग रेशियोज दिया है या नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो इस पूरे क्वेश्चन को मैंने रीड किया तो आपको कहीं पे भी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियोज नहीं दिया था, ठीक है। तो मतलब अभी क्या होगा, ये इक्वल इक्वल डिवाइड होगा। इक्वल इक्वल मतलब हाफ ऑफ अमाउंट डिवाइड होगा पार्टनर्स में। तो आपको ये अमाउंट को टू से डिवाइड कर देना है, किससे, टू से डिवाइड करना है। तो इसमें आएगा टू सेवन ज़ा फोर्टीन, ठीक है, फिर टू फोर ज़ा एट, राइट, फिर यहाँ पे आएगा ज़ीरो, फिर टू सेवन ज़ा फोर्टीन, ठीक है, इधर आएगा सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड सेवन और ऊपर आएगा सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड एट। किसी एक पार्टनर्स को वन रुपीज़ ज़्यादा जाएगा, क्योंकि अगर आप वन रुपीज़ ज़्यादा नहीं दोगे तो आपका आंसर डेसिमल में आएगा, तो आपको डेसिमल में आंसर लिखना नहीं होता है। इसीलिए हम क्या करेंगे, इसको किसी एक को ज़्यादा करेंगे, आप पे डिपेंड है, आप किसी को भी एक रुपया ज़्यादा दे सकते हो, आपका आंसर राइट होगा। अभी ये जो नेट प्रॉफिट आया है, ठीक है, इसको हम पार्टनर्स कैपिटल में ऐड कर देंगे। आते हैं अभी बैलेंस शीट में, बैलेंस शीट में आगे यहाँ पे कैपिटल लिखा है, इसमें ऐड कर दो पीयूष में, इसका नेट प्रॉफिट कितना है पीयूष का, ऐड नेट प्रॉफिट कितना है seven thousand four hundred eight rupees, ठीक है। इसको एटी थाउजेंड में प्लस करके आउटर कॉलम में लिखेंगे eighty seven thousand four hundred eight. फिर अरुण में भी ऐड करेंगे यहाँ पे नेट प्रॉफिट seven thousand four hundred seven, इसको ऐड करके आउटर कॉलम में लिखेंगे eighty seven thousand four hundred seven, ठीक है, ये हो गया। अब हम इसको ऐड कर लेते हैं क्लास, पहले लाइबिलिटीज़ को ऐड कर लेते हैं, इसको ऐड कर लेना है आपको, तो इसमें आंसर आएगा, तो लास्ट में तो फिफ्टीन आएगा, ठीक है, फिफ्टीन हो गया। फिर इसके बाद four four eight nine, sorry thirteen, three, three का वन कैरी किया, फिर फोर्टीन फिफ्टीन फिफ्टीन, फिर वन कैरी किया, eight eight sixteen, sixteen sixteen plus two eighteen nineteen, और एक कैरी किया था ट्वेंटी, तो इधर आया two lakh five thousand three hundred fifteen, ठीक है। और एसेट साइड का भी हम यहाँ पे कंफर्म करेंगे कितना होगा, और दोनों अमाउंट सेम आना चाहिए। तो क्लास मैंने यहाँ पे बैलेंस शीट के एसेट साइड को भी कंफर्म कर लिया है, दोनों का अमाउंट सेम आएगा, तो ये सम अपना यहाँ पे कंप्लीट होता है। I hope class की ये पूरा जो कॉन्सेप्ट था ये आपको समझ में आ गया कि किस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना चाहिए। चलिए आप इसको प्रॉपर तरीके से नोट डाउन कर लीजिए। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में क्वेश्चन नंबर फाइव के साथ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव इससे अब तक डिफरेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसीलिए अब तक आपने जितने भी क्वेश्चन किए सबके कॉन्सेप्ट अपने माइंड में रखिए, ताकि आपको आने वाले जितने भी समय सबको समझ में, समझने में ईजी हो जाए, ठीक है। चलिए अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.